हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Educationkey86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार की अपकमिंग वैकेंसीज की चर्चा करने से पहले हम आपको थोड़ा सा अपडेट यहाँ पे देना चाहेंगे बिहार की पुरानी वैकेंसीज को लेकर। अभी हाल ही में बिहार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से एएनएम की रिक्रूटमेंट निकाली गई थी, जहाँ पे करीब दस हज़ार से भी ऊपर पदों की वैकेंसी अपडेट की गई थी और उनका रिक्रूटमेंट अभी प्रोसेस चल रहा है। जाके आप लोग जो है बिहार के स्वास्थ्य विभाग समिति वाला Official Website पे जाके सारा चीज़ चेक कर सकते हैं। यही नहीं, अभी दोस्तों मई महीने में भी आपको बता दें कि 702 पदों का सृजन किया गया है। किसके लिए? तो ये दंत स्वास्थ्य विज्ञानी यानी कि आपको डेंटल हाइजीनिस्ट हैं जिनका रिक्रूटमेंट किया जाएगा। तो ये आपको नोटिस यहाँ से देखने को मिल सकता है बिहार के, जी हाँ, health department government of Bihar के Official Website पे, जो कि अपडेट हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से दिया है। और ये कुल मिला के देखा जाए तो यहाँ पे 700 की वैकेंसी चल रही है। वहीं पे जब आप परीक्षा वाले यानी कि BPSC का Official Website पे आएंगे तो आपको यहाँ पे न्यूज़ NOTIFICATION सारा देखने को मिलेगा, कौन-कौन सी रिक्रूटमेंट आने वाली है और किसका रिक्रूटमेंट चल रहा है। आप यहाँ से इस नोटिस पे क्लिक करके भी चेक कर सकते हैं, है ना। ये देख सकते हैं एक्सरे वाला वैकेंसी अभी चल रहा था, जो कि वैकेंसी अपडेट किया गया था, उसके रिगार्डिंग नोटिस जारी किया गया। एएनएम वाला के रिगार्डिंग जो नोटिस जारी किया गया है, एक्सरे टेक्नीशियन के लिए यहाँ पे जारी किया गया है। ये देखिए अभी जो है आपका इस, अ, regarding the online application for the ANM को लेकर अभी और रिक्रूटमेंट आने वाली है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे बता दें कि ऑपरेट, ऑपरेटर थिएटर जो कि ऑपरेशन थिएटर होता है हमारा, उसमें जो भी, अ, रिक्रूटमेंट है वो आने वाली है। यहाँ पे भी अभी अपडेट बाकी है इन सभी को लेकर, और बाकी जो वैकेंसी चल रही है उनका आप यहाँ से चेक रीचेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है आप सभी को Official Website दिया गया है जहाँ पे आप जाके सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। अब आते हैं आज के इस न्यूज़ अपडेट पे, जो कि यहाँ पे स्वास्थ्य विभाग के लिए अपडेट किया गया है। तो आपको मैं थोड़ा सा अपडेट करना चाहूँगा कि कल, अ, यानी कि कोइलवर में है ना, पटना और आरा के न-, निकट ये जो क्षेत्र है कोइलवर का, वहाँ पर एक स्वास्थ्य संस्था का उद्घाटन किया गया है। और ये स्वास्थ्य संस्था बन रहा है मानसिक स्वास्थ्य के लिए, यानी कि जो भी मानसिक रूप से पीड़ित ऐसे लोग होते हैं या फिर मरीज होते हैं, उनके लिए ये स्वास्थ्य संस्था बनाई जा रही है, जहां पर करीब करीब 123 करोड़ की लागत से बिहार जो है यहाँ पे मानसिक स्वास्थ्य केंद्र स्थापित कर रहा है, जहाँ पे विज्ञान संस्था बनेगा और यहाँ पे वैसे लोगों का इलाज हो पाएगा यहाँ पे। तो ये जो है मानसिक स्वास्थ्य स्वास्थ्य उद्घाटन करते हुए हैं हमारे डिप्टी सीएम और सीएम यहाँ पे नीतीश कुमार जी हैं, आप लोग देख सकते हैं तस्वीरों में भी। अब यहाँ पे इन्होंने एक अपडेट दिया है। जी हाँ, चूँकि, अ, छा-, जब वहाँ पे पहुँचे तो वहाँ पे लोगों का सबसे पहला सवाल कि भाई आप, अ, जो 10 लाख की नौकरियां हैं ये कब तक अपडेट करेंगे। तो इन्होंने सीधा आश्वासन देते हुए सब कुछ कहा है यहाँ पे कि देखिए सब कुछ के ऊपर काम चल रहा है और हम स्वास्थ्य विभाग में करीब 60,000 पदों की बहाली देने जा रहे हैं। और यहाँ पे आपको बता दें कि उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद ने कहा भी कि घोषणा के साथ।
घोषणा की कि स्वास्थ्य विभाग में करीब साठ हज़ार बहाली होगी और इनमें से ये भी बताया कि 1700 पदों के लिए विज्ञापन निकल चुका है, शेष पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया चल रही है। उन्होंने भोजपुर में मानसिक स्वास्थ्य संस्था के उद्घाटन के लेकर मौके पर यह बात कही है कि विरोधियों पर निशाने साधते हुए कहा है कि कुछ भी कहने दीजिए उनको, मुख्यमंत्री के नेतृत्व में काम चल रहा है और काम हो रहा है, इसे बताने की भी ज़रूरत नहीं है। अब लोग भाजपा नेता के झांसे में तो नहीं आएँगे, लेकिन उन्होंने कहा है कि डॉक्टर को नियमित ड्यूटी करनी है, जितने भी स्वास्थ्य केंद्र हैं या अस्पताल हैं उनकी अनुपस्थिति और लापरवाही बर्दाश्त अब नहीं की जाएगी। जैसा कि अभी हाल के ही दिनों में ये पीएमसीएच में रात में ही चले गए और वहाँ की स्थिति का जायजा लेना शुरू कर दिया। और आपको बता दें कि महागठबंधन की ये नई सरकार जो है जनता और गरीब की सरकार है, उन्होंने ऐसा कहा भी है, और गड़बड़ी होने पर यह बर्दाश्त नहीं करेगी और अस्पताल में सभी दवाइयाँ मिले इसकी व्यवस्था वो करने जा रहे हैं। कोई भी अस्पताल से बाहर जाके अपनी दवाइयों को ना खरीदे, ऐसी हम व्यवस्था कर रहे हैं। तो ये 123 करोड़ की लागत से इन्होंने जो है भोजपुर के कोइलवर में जो है ना बिहार राज्य का मानसिक स्वास्थ्य और विज्ञान जो संस्था है ये बनवाने का यहाँ पे उद्घाटन कर दिया है इन्होंने। और आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि बिहार सरकार ने हर जिले में इंजीनियरिंग कॉलेज खोला है और उसी तरह मेडिकल कॉलेज भी स्थापित करने का ये प्रावधान चल रहा है और इसके लिए केंद्र के भरोसे नहीं रहेंगे हम लोग। केंद्र सरकार की 150 से 180 करोड़ रुपए जहाँ पे मिलते हैं, जबकि राज्य सरकार ज़मीन खरीदती है और उन्हें निर्माण करके एक तहत 1000 करोड़ खर्च होता है। और ये जो है 150 से 180 करोड़ लेने की ज़रूरत अब नहीं है। केंद्र सरकार का कॉलेज और अस्पताल, जी हाँ, यहाँ पे नहीं, बिहार राज्य का और अपना खुद का अपने बूते पे हर ज़िले में मेडिकल कॉलेज खोलने का यह बूता रखता है बिहार, और ये बेहतर तरीके से करेगा। जहाँ पे इन सभी अपडेट को लेकर इन्होंने कहा कि हम स्वास्थ्य विभाग में आपके लिए करीब साठ हज़ार की नियुक्तियाँ करने जा रहे हैं। तो अभी आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी दोस्तों, है ना। आप Official Website जो है बिहार स्वास्थ्य समिति का भी विजिट करते रहिए, BTSC का Official Website विजिट करते रहिए, जल्द ही NOTIFICATION आपको देखने को मिलेगा। और खासकर ये 1700 पदों का भी NOTIFICATION मैं आपको जल्द ही देने वाला हूँ। तो आप जो है इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप थोड़ा सा धैर्य रखिए, आपको अपडेट जरूर मिलेगा इस विभाग से अगर जुड़े हैं तो। एक छोटी सी सूचना मैं आपको यहाँ से भी देना चाहूँगा, बिहार सरकार का स्वास्थ्य निदेशालय की तरफ से अपडेट किया गया था जो कि 24 फरवरी 2022 को ही किया गया था। अब इसके लिए जो है अपडेट आपको मैं दे देना चाहता हूँ कि इसमें बासठ नर्स ग्रेड ए की फर्जी नियुक्ति की गई थी, जिसके ऊपर भी इन लोगों ने संज्ञान लिया है। तो ये भी चीज़ें चल रही हैं साथ में कि यहाँ पे जितने लोगों का रिक्रूटमेंट फर्जी तरीके से हुआ है उनका निष्कासन भी किया जाएगा। बाकी सारी अपडेट मैं आपको देता रहूँगा दोस्तों अपने इस चैनल के माध्यम से। अब बात करते हैं दोस्तों बिहार के BPSC के इस विभाग को लेकर, जहां पर BPSC ने कल देर रात एक जी हाँ, यहाँ पे NOTIFICATION जारी करके हड़कंप मचा दिया है। जी हाँ, ये NOTIFICATION इसके एग्ज़ाम कैलेंडर को लेकर है, जहाँ पे ये सारी डिटेल आपको देखने को मिल रही है। दोस्तों, यहाँ पे आपको बता दें कि जितनी भी वैकेंसीज हैं BPSC की, अब वहाँ पे पहले ही आपका कैलेंडर जारी हो चुका है। अब इसी कैलेंडर के अनुसार जो है आपके एग्जामिनेशन डेट फिक्स होंगे, यानी कि डेट तो फाइनल हो चुका है कि इस डेट में जो है आपका एग्ज़ाम होना है। लेकिन यहाँ पे जब अड़सठवीं BPSC की बात हुई कि आखिर अड़सठवीं BPSC का NOTIFICATION कब तक दिया जा सकता है, तो ये अपडेट देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिला है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मित्रों कि जो इसका प्रिलिमिनरी टेस्ट है वो 8 जनवरी को होगा। तो जब प्रिलिमिनरी टेस्ट 8 जनवरी को होगा, इट मीन्स कि आपसे फॉर्म एक महीना पहले भरवाया जाएगा। हो सकता है कि इसका NOTIFICATION जो है अक्टूबर या फिर नवंबर में भी भरवा लिया आ जाए और इसको फॉर्म भरने का तैयारी करने का आपको मौका दिया जाए। ठीक है, तो आपको फॉर्म भरने का जो लिंक है वो हो सकता है कि दिसंबर में एक्टिवेट किया जाएगा, लेकिन NOTIFICATION आपको अक्टूबर में देखने को मिल सकता है, या हो सकता है कि इसी महीने के अंत में भी आ जाए या अक्टूबर के फर्स्ट वीक तक यहाँ पे आपका NOTIFICATION अड़सठवीं BPSC का आ जाएगा। सभी विभागों में यहाँ पे अधिसूचना भेजी गई है, जो कि इसकी रिक्तियों के बारे में सारा अपडेट यहाँ से दिया जाएगा। नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी होगी अड़सठवीं BPSC में, इसका अपडेट यहाँ से आपको देखने को मिल सकता है। अब इसके रिजल्ट को भी लेकर यहाँ पे अपडेट कर दिया कि पीटी जब हम 8 जनवरी को लेंगे तो बाईस जन बाईस फरवरी को हम रिजल्ट भी दे देंगे यहाँ पे। तो लगभग यहाँ पे 2 महीना के या डेढ़ महीना के अंदर जो है आपका रिजल्ट दे दिया जाएगा। वहीं पे मेंस एग्जाम को लेकर भी NOTIFICATION दे दिया गया है कि 8 अप्रैल को BPSC अड़सठवीं का हम मेंस लेंगे और वहाँ पे 22 जून को इसका रिजल्ट दे दिया जाएगा और पाँच सेप-, पाँच सितंबर 2023 तक इन सब की फाइनल ज्वाइनिंग करा दी जाएगी। तो एक लंबा शेड्यूल तो है, मतलब कि एक साल के अंदर अंदर तक एक चीज़ देखा जाए अगर एक साल के अंदर अंदर तक ये सारा प्रोसेस आपका समाप्त हो जाएगा। अभी आपको बता दें कि NOTIFICATION सड़सठवीं का आए हुए एक साल से ऊपर हो चुका है, लेकिन एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है। अब जाके 30 सितंबर को ये आपका एग्जाम होने जा रहा है, जहाँ पे 802 पदों की टोटल वैकेंसी निकाली गई है। आपको बता दें कि इसका जो रिजल्ट है अभी नवंबर में जारी तो किया जाएगा, लेकिन देखिए एग्जाम डेट जो दे दिया गया है मेंस का दिसंबर में ही दे दिया गया है, यानी कि मेंस की तैयारी को लेकर यहाँ पे आपके पास समय नहीं है। लेकिन ये कोई आ, बात नहीं हुई है यहाँ पे ऐसी कि मतलब हम इस डेट में लेंगे एग्ज़ाम तो आपकी तैयारी नहीं है। छात्र यहाँ पे अपनी तैयारी शुरू से कर रहे हैं और ये हर बार आप लोगों को कहा जा रहा है कि अपनी तैयारी इस तरीके से रखिए कि आप मेंस की तैयारी में लगे हुए हैं, पीटी की तैयारी में लगते हैं तो आप यहाँ पे कोई डाउट आपका वो नहीं होता है कि आप पीटी निकाल के फिर मेंस निकाल ही लोगे। लेकिन यहाँ पे मेंस की तैयारी में अगर आप लगते हैं तो आपसे मेंस भी निकलेगा और पीटी तो आराम से निकल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए समय आपके पास भले यहाँ पे कम है, चूँकि ये वैकेंसी ऑलरेडी लेट हो चुकी है और इसलिए इसमें समय ज़्यादा नहीं दिया गया है। और यहाँ पे ये भी बहाली की प्रक्रिया जो है ना मई में समाप्त हो जाएगी, यानी कि ज्वाइनिंग इनकी मई तक करा ली जाएगी फाइनली। और ये 802 पदों में सबसे ज़्यादा पोस्ट जो है यहाँ पे डीएम के हैं, तो हो सकता है कि इस बार आपको ज़्यादा डीएम रिक्रूट किए जाएँ BPSC के माध्यम से भी।
तो फिलहाल ये जो अपडेट है दोस्तों इस NOTIFICATION को लेकर हमें देना था कि अड़सठवीं BPSC का एग्ज़ाम डेट आ रहा है और आप लोग भी इसकी तैयारी में लग जाइए अभी से ही। जिनको लग रहा है कि उनका सड़सठवीं BPSC का फॉर्म नहीं भरे हैं या फिर तैयारी अच्छी नहीं है, तो आप अड़सठवीं BPSC में लग जाइए, क्योंकि 8 जनवरी को आपका पीटी एग्ज़ाम हो जाएगा। आपके पास समय कितना है यहाँ पे, तो गिनकर अगर देखा जाए तो अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, मात्र 3 महीना आपके समय है जहाँ पे आप इस पीटी की तैयारी में लगेंगे। तो आप हमारे चैनल YT Education पे जुड़िए और वहाँ पे एक एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन पे भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। इनसे रिलेटेड टॉपिक जो है आपको पीटी के रिगार्डिंग दिए जाएंगे और जो भी छात्र मेंस की तैयारी कर रहे हैं उनको वहाँ पे गाइड भी किया जाएगा कि आप कहाँ से कैसे अपना मेंस की तैयारी कर सकते हैं। फिलहाल आपको बता दें कि एक बम्पर वैकेंसी और आ रही है दोस्तों, जहाँ पे प्रधान शिक्षकों की ये बहाली की प्रक्रिया चल रही है, जिसमें कि जो अठारह दिसंबर को इसका पीटी एग्ज़ाम रखा गया है और तीन जनवरी को इसका रिजल्ट दिया जाएगा फाइनली। और इसका मेंस एग्ज़ाम नहीं है यहाँ पे, और सीधे आपका जो फाइनल रिजल्ट तीन जनवरी 2023 को दे दिया जाएगा। तो ये प्रधान शिक्षक की बहाली है दोस्तों चालीस हज़ार पदों की, चालीस हज़ार पाँच सौ छः पदों की, जिसके लिए अपडेट यहाँ पे किया गया पहले से ही। एलडीसी का भी अपडेट यहाँ पे देखिए, रिजल्ट तो पब्लिश हो चुका है पीटी का, और आपको बता दें कि मेंस का भी यहाँ पे नवंबर में एग्जाम दे दिया गया है, यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं। और फाइनल रिजल्ट जो है बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को दे दिया जाएगा, इंटरव्यू नहीं है इसमें। तो ऐसे ही करके जो है जितने भी वैकेंसीज का अपडेट है इस कैलेंडर में जारी कर दिया गया है। मैंने कल भी इसके ऊपर एक वीडियो बनाया था, आप जाके उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पर हर एक विभाग में अब काम हो रहा है और एक सिलसिलेवार तरीके से हो रहा है। देखिए अब इसका क्या रिजल्टेंट आता है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।